अच्छे दिनों के लिए हमेशा बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है साहब। नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. देखिए, अपनी तीन बजे तो पाठों वाली क्लासेज चल रही है जिसमें कक्षा नौ की पुस्तक चल रही है। आठ बजे शाम को अपनी जो हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास, जो इलेवन ट्वेल्थ में कॉमन पुस्तक चलती है, वहाँ से जो आपका हिंदी साहित्य मजबूत होता है, बेसिक कंप्लीट कॉन्सेप्ट, वो चली तीन बजे पाठों वाली और आठ बजे ये। और बीच बीच में हम आ, कुछ अलग जो टॉपिक हैं उनको भी करते रहेंगे। हमने इससे पहले जो देखे थे हिंदी भाषा का उद्भव और विकास, इसके हमने दो भाग कर लिए, दो वीडियो कर लिए। इसके अंदर हमने खड़ी बोली को देखा था। तो आज जो खड़ी बोली है अपनी, उसको विस्तार से देखेंगे, जहां से सीधे सीधे सवाल आते हैं। जैसे कि 2nd Grade में बिंदु लगता है, खड़ी बोली, राष्ट्रभाषा, राजभाषा और जो देवनागरी लिपि है वो। तो इसको विस्तार से देखेंगे, विस्तार से भी खड़ी बोली को देखेंगे, जहाँ से हिंदी साहित्य इतिहास के अंदर भी सवाल पूछे गए और 1st grade के अंदर भी सवाल आए हैं, Net में भी और 2nd grade में भी। देखिए, खड़ी बोली का सामान्य परिचय तो हमने पहले देख लिया था, लेकिन विस्तार से इसके संबंध में किन किन विद्वानों ने क्या कुछ कहा है वो सारी की सारी चीज़ें। तो खड़ी बोली को कौरवी कहा जाता है, ये तो हमने उस वीडियो में बात कर ली थी। और ये पश्चिमी हिंदी की जो है बोली है, ये भी हमने देख लिया था, ठीक है। पश्चिमी हिंदी जो उपभाषा है उसकी बोली है कौरवी या खड़ी बोली। देखिए, सारी चीज़ें वहाँ पर देख ली थी कुछ कुछ। अब यहाँ से जो प्रमुख बातें हैं तो लिखिए आप मुख्य बातें। ये हिंदी साहित्य, हिंदी भाषा का उद्भव और विकास का एक तीसरा वीडियो है। दो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो आप जाकर देख लीजिए, <coughs> चैनल पर जाकर देख लीजिएगा, वीडियोज में आपको मिल जाएंगे। तो खड़ी बोली कौरवी की मुख्य बातें क्या है? सबसे पहली बात तो लिखिए आप, ये कई बार पूछी गई है कि हिंदी के लिए, हिंदी के लिए, हिंदी के लिए खड़ी बोली, हिंदी के लिए खड़ी बोली नाम का प्रयोग, हिंदी के लिए खड़ी बोली नाम का प्रयोग किसने किया था? तो सब, या यूं कहें कि जो खड़ी बोली है ये नाम किसने दिया था, सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले कौन थे? तो हिंदी के लिए खड़ी बोली का नाम का प्रयोग किसने किया था? मुंशी लल्लू लाल ने। किसने किया था? मुंशी लल्लू लाल ने। नोट कर लीजिए, ये सवाल कई बार पूछा गया कि हिंदी के लिए खड़ी बोली नाम का <coughs> प्रयोग किसने किया? मुंशी लल्लू लाल ने। और किसमें किया था ये? इनकी जो एक स्वरचित स्वरचित जो ग्रंथ है प्रेम सागर, प्रेम सागर, प्रेम सागर ग्रंथ की भूमिका में, प्रेम सागर ग्रंथ की भूमिका में। ठीक है, मामला हो गया। यहाँ से एक सवाल तो क्लियर आपके। हिंदी के लिए खड़ी बोली नाम का प्रयोग किसने किया? मुंशी लल्लू लाल ने प्रेम सागर ग्रंथ की भूमिका में। अगला फैक्ट देखिए आप, खड़ी बोली जहाँ से सवाल बन सकता है खड़ी बोली का या कौरवी जो पश्चिमी हिंदी की बोली है, कि जो गिलक्राइस्ट महोदय है, गिल क्राइस्ट, गिल क्राइस्ट, गिलक्राइस्ट ने क्या खड़ी बोली को टकसाली भाषा कहकर पुकारा। गिलक्राइस्ट ने खड़ी बोली को, खड़ी बोली को क्या कहा? टकसाली, टकसाली भाषा कहा। ठीक है, या टकसाली भाषा कहकर पुकारा। गिल लल्लूलाल साहब ने खड़ी बोली नाम दिया और गिलक्राइस्ट महोदय ने खड़ी बोली को क्या कहा कि ये क्या है, एक टकसाली भाषा है। तो पूछ लिया जाए टकसाली भाषा खड़ी बोली को किसने कहा? गिलक्राइस्ट महोदय ने। ये फैक्ट आपको जरूर याद होने चाहिए। वहीं हम बात करें आगे, ये बात आपको मैंने पहले ही बता दी थी कि खड़ी बोली हिंदी के सर्वप्रथम प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित कवि की बात आ जाए तो वो कौन थे? अमीर खुसरो माने जाते हैं। खड़ी बोली हिंदी के सर्वप्रथम प्रतिष्ठित कवि कौन माने जाते हैं? अमीर खुसरो। ये भी आप नोट करो तो नोट कर सकते हैं। वहीं आगे हम बात करें तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार दक्षिण भारत में जो खड़ी बोली में साहित्य सृजन हुआ उसमें प्रमुख साहित्यकार थे मुल्ला वजही। ठीक है, लिख लीजिए आप, आचार्य आचार्य शुक्ल अनुसार, क्योंकि इनका मत विशेष महत्व रखता है, तो आचार्य शुक्ल के अनुसार दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में हम बात करें तो खड़ी बोली में, खड़ी बोली में साहित्य सृजन करने वाले प्रमुख साहित्यकार की अगर बात आती है तो वहाँ पर आपका हो जाएगा क्या? मुल्ला वजही। इनको मानते हैं ये मुल्ला वजही। और रचना है, इनकी रचना है सबरस, सब रस सोलह सौ पैंतीस और कुतुब मुश्तरी, दूसरी रचना इनकी कुतुब मुश्तरी। ठीक है, आ गई, ये माने जाते हैं। और वहीं हम बात करें उत्तर भारत में खड़ी बोली को अपने साहित्य का माध्यम बनाने वाले सर्वप्रथम साहित्यकार गंगभाट। तो दक्षिण भारत में तो <coughs> आ जाते अपने मुल्ला वजही, और उत्तर भारत की बात आए तो थोड़ा सा एरो डाल के लिख लीजिए। उत्तर भारत में अगर खड़ी बोली को सबसे पहले साहित्य के अंदर लाने वाले की बात आए तो वो उत्तर भारत में आते हैं। उत्तर भारत में नाम आता है साहित्यकार का गंगभाट का। किसका नाम आता है? गंगभाट का नाम आता है। और रचना है इनकी गंगभाट साहब की कौन सी? चंद छंद वर्णन की महिमा। गंगभाट चंद छंद वर्णन की महिमा। ठीक है मामला। तो खड़ी बोली में उत्तर भारत में साहित्य के अंदर प्रयोग किया था सबसे पहले गंगभाट ने छंद वर्णन, चंद छंद वर्णन की महिमा में। दक्षिण भारत में हम बात करें खड़ी बोली का सबसे पहले प्रयोग शुक्ल के अनुसार किया था मुल्ला वजही ने, और सबरस में और कुतुब मुश्तरी इन रचनाओं में देखने को मिलता है। गिलक्रास्ट ने खड़ी बोली को टकसाली भाषा कहा और हिंदी के लिए खड़ी बोली का नाम का प्रयोग सबसे पहले किया था मुंशी लल्लूलाल ने प्रेम सागर ग्रंथ की भूमिका में। आगे कुछ और प्रमुख बातें देखी जो परीक्षा में पूछी जा सकती है। अगली बात आप नोट कर लीजिए एरो लगा के, अगर ये आ जाए आचार्य शुक्ल के अनुसार, आचार्य शुक्ल के अनुसार शुद्ध एवं परिमार्जित खड़ी बोली में, शुद्ध एवं परिमार्जित खड़ी बोली के सर्वप्रथम गद्य लेखक लिख लीजिए आप, शुद्ध एवं परिमार्जित, शुद्ध एवं परिमार्जित खड़ी बोली के, खड़ी बोली के प्रथम, सर्वप्रथम या प्रथम गद्य लेखक, गद्य लेखक पूछ लिया जाए तो नाम आता है अपने रामप्रसाद, रामप्रसाद निरंजनी साहब का, ठीक है। और इनकी रचना है भाषा योग वशिष्ठ, भाषा योग वशिष्ठ इसमें देखने को मिलता है। तो आचार्य शुक्ल के अनुसार पूछ लिया जाए कि शुद्ध एवं परिमार्जित खड़ी बोली का जो खड़ी बोली के प्रथम गद्य लेखक कौन है, तो रामप्रसाद निरंजनी साहब, रचना है भाषा योग वशिष्ठ। दूसरे लेखक की बात आए तो पंडित दौलतराम और रचना है पद्म पुराण, लेकिन प्रथम को आपको ध्यान में रखना है। एक विशेष बात यहाँ पर नोट कीजिए, जो खड़ी बोली है अपनी, जिसमें गद्य रचना के परिवर्तन व विकास में, खड़ी बोली के परिवर्तन व विकास में लिखिए आप, यह सवाल कई बार पूछा गया है, खड़ी बोली, खड़ी बोली के प्रवर्तन व विकास में जो फोर्ट विलियम कॉलेज है इसका विशेष योगदान रहा है। इस कॉलेज के बारे में कई बार पूछा गया, फोर्ट विलियम कॉलेज यहाँ से, और इससे संबंधित कुछ और फैक्ट है वो लिखेंगे, यहाँ से कई बार सवाल पूछा गया। तो <coughs> माफ़ कीजिएगा, खड़ी बोली के परिवर्तन और विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का विशेष योगदान देखने को मिलता है। और ये कहाँ पर है? कोलकाता में है, कोलकाता। और इसका स्थापना वर्ष अगर पूछ ले आपसे तो 1800 ईस्वी स्थापना, स्थापना वर्ष पूछे इसका, फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 ईस्वी। इस संस्था का जो है विशेष योगदान माना जाता है। अब आपको लिखना है 19वीं शताब्दी में खड़ी बोली गद्य का परिवर्तन करने वाले चार प्रमुख लेखक। यहाँ से इन चारों लेखों लेखकों में से कोई न कोई एक का जिक्र जो जरूर किया जाता है, 1st grade हो, Net हो, चाहे हिंदी साहित्य इतिहास हो। देखिए यहाँ पर तो देख लीजिए आप, ये हेडिंग डालिए, 19वीं शताब्दी में खड़ी बोली गद्य का प्रवर्तन करने वाले प्रमुख चार लेखक। अब देखिए इनमें क्या है, ए लगा के लिखिए कि फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंधित, ये पूछा जाता है कि इनमें से फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंध रखने वाले कौन थे, तो फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंधित या कॉलेज से जुड़े, फोर्ट विलियम कॉलेज से जुड़े इन चार लेखकों में से दो तो ये थे। पहला नाम आता है मुंशी लल्लू लाल का, मुंशी लल्लू लाल का, लल्लू थे लल्लू लाल का, और रचना है इनकी प्रेम सागर, जैसे कि मैंने आपको बताया प्रेम सागर। और दूसरा नाम आता है आपके सदल मिश्र का। अभी मैं याद करवा दूंगा आपको, एक बढ़िया सी ट्रिक कह सकते हैं या फिर सहजता से कह सकते हैं। इनकी रचना है सदल मिश्र साहब की नासिकेतोपाख्यान, नासी नासिकेतो पाख्यान या फिर चंद्रावती कह सकते हैं, दोनों नाम मिल सकते हैं सदल मिश्र के। तो देखिए, फोर्ट निम्न में से फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंधित थे, तो उनमें मुंशी लल्लू लाल और सदल मिश्र ये तो थे फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंधित, जिन्होंने खड़ी बोली गद्य के विकास में प्रमुख भूमिका निभाई। ठीक है, मुंशी लल्लू लाल प्रेम सागर, जो प्रेम करते हैं, प्रेम के सागर में डूब जाते हैं, वो क्या हो जाते हैं, लल्लू हो जाते हैं। इस तरीके से याद रख सकते हैं इसको। तो सदल मिश्र, अब मिश्र साहब है तो ज्ञानी आदमी है, तो उटपटांग रचनाएं करेंगे। उटपटांग मतलब थोड़ी क्लिष्ट सी, इस तरह की रचना करेंगे। तो नासिकेतोपाख्यान या फिर चंद्रावती, सदल मिश्र चंद्रावती या फिर नासिकेतोपाख्यान, ये सदल मिश्र साहब की। और ये जो दोनों लेखक हैं फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंध रखते हैं, मुंशी लल्लूलाल और सदल मिश्र, ये जरूर ध्यान में रखिएगा कौन से लेखक किससे संबंध रखते हैं। अब अन्य जो दो लेखक हैं, बी के अंदर हम बात करें, अन्य जो दो लेखक हैं, चार लेखकों की बात कर रहे थे, अन्य दो लेखक जिनमें पहला नाम आता है, पहला नाम आता है आपके मुंशी सदासुख लाल का। ये सदा ही सुखी रहते हैं, मुंशी सदा सुख लाल, मुंशी सदासुख लाल का नाम आता है। नियाज तखल्लुस है इनका उपनाम, इस नाम से मुंशी सदासुख लाल नियाज, मुंशी सदासुख लाल नियाज। रचना कौन सी? सुख सागर। तो कोई यार दिक्कत ही नहीं रहेगी इसको याद करने में, तो पूछ लिया जाए सदासुख लाल नियाज साहब की रचना है सुख सागर, सदासुख सुखलाल सुख सागर। अगला नाम आता है सैयद इंशाअल्लाह खां, सैयद इंशा अल्लाह खां। ये प्रमुख चार लेखक थे जिन्होंने खड़ी बोली गद्य के विकास में प्रमुख भूमिका अदा की। रचना इनकी रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी या फिर नाम मिल सकता है उदयभान चरित। ठीक है मामला। तो देखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज का विशेष योगदान रहता है खड़ी बोली के प्रवर्तन और विकास के अंदर, जिनमें से चार लेखक <coughs> प्रमुख हैं 19वीं शताब्दी में। जो दो लेखक थे वो तो फोर्ट विलियम कॉलेज से क्या जुड़े हुए थे, संबंध रखते हैं। उनमें मुंशी सदा मुंशी लल्लूलाल का नाम आता है, प्रेम सागर रचना, और सदल मिश्र, ये इनकी रचना है नासिकेतोपाख्यान या फिर चंद्रावती कह सकते हैं। तो मुंशी लल्लूलाल और सदल मिश्र, मुंशी लल्लूलाल और सदल मिश्र, इसका संबंध किससे है? इनका फोर्ट विलियम कॉलेज से। वहीं जो अन्य दो लेखक है जिन्होंने खड़ी बोली गद्य का प्रवर्तन और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, मुंशी सदासुखलाल नियाज रचना सुख सागर और सैयद इंशाअल्लाह खां, इनकी रचना है रानी केतकी की कहानी या फिर उदयभान चरित, रानी केतकी की कहानी या उदयभान चरित। इन जो चारों लेखक थे इनमें जो मुंशी सदासुखलाल नियाज है, ये मुंशी सदासुखलाल नियाज साहब जो है, इनका जो नियाज का जो गद्य है वो अधिक व्यवस्थित देखने को मिलता है, व्यवहार उपयोगी माना जाता है। और जो इनकी भाषा है, नियाज साहब की जो भाषा है, अन्य जो तीन लेखक है जिनमें लल्लूलाल हो गया और सदल मिश्र हो गया और इंशाअल्लाह खां, इन अन्य तीन लेखकों की तुलना में क्या मानक हिंदी के अधिक निकट मानी जाती है, यानी ज़्यादा मानक मानी जाती है इनकी जो रचनाएं, इनकी जो भाषा है वो। ठीक है मामला, ये आपको विशेष चीज़ ध्यान में रखनी है। आगे हम खड़ी बोली के विषय में कुछ और बातें देखें जहाँ से सवाल पूछे जाते हैं, तो उनमें आप देखिए एक बात आती है जो डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी है, डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी, सुनीति कुमार चटर्जी, तो ये क्या कहते हैं कि जो खड़ी बोली है ये जनपदीय हिंदुस्तानी, खड़ी बोली को क्या डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी खड़ी बोली को, खड़ी बोली को ये क्या कहते हैं, जनपदीय हिंदुस्तानी, जनपदीय हिंदुस्तानी कहकर पुकारते हैं।
ठीक है मामला। वहीं जगन्नाथ दास रत्नाकर जो हैं, तो ये फैक्ट आपको याद होने ज़रूरी हैं। जगन्नाथ दास रत्नाकर ये क्या कहते हैं, जो खड़ी बोली के समर्थक थे, खड़ी बोली के समर्थकों को ये हटी और मूर्ख कहते हैं। जगन्नाथ दास रत्नाकर क्या कहते हैं, खड़ी बोली, खड़ी बोली समर्थकों को क्या कहते हैं, हटी व मूर्ख। खड़ी बोली <coughs> माफ कीजिए, खड़ी बोली का समर्थन करने वाले क्या है, हटी और मूर्ख हैं। और नगेंद्र के अनुसार तो खड़ी बोली का जो प्रयोग है साहित्यिक हिंदी, उर्दू, हिंदुस्तानी आदि की भाषा के आधार पर है, जो देखने को मिलता ही है। खड़ी बोली से संबंधित आखिरी बात देखते हैं जो प्रमुख है, वो है कि कविता के अंदर हम बात करें, कविता में ब्रज भाषा से, ब्रज भाषा के स्थान पर कविता पहले ब्रज भाषा में लिखी जाती थी मुख्यतः, और सेकंड आता था अवधी, तो कविता में ब्रज भाषा के स्थान पर खड़ी बोली, ब्रज भाषा के स्थान पर क्या किसका, खड़ी बोली को जो प्रतिष्ठित करने का जो आंदोलन चलाया, ज़्यादा प्रसिद्धि दिलाने का जो आंदोलन चलाया, वो सबसे पहले सशक्त आंदोलन सर्वप्रथम चलाया था अयोध्या प्रसाद खत्री ने। किसने चलाया? अयोध्या प्रसाद खत्री साहब ने चलाया था ब्रज भाषा के स्थान पर खड़ी बोली को प्रतिष्ठित करने के लिए सशक्त आंदोलन। ठीक है मामले। और अठारह सौ सत्तासी में खड़ी बोली का पद्य शीर्षक से एक पुस्तक भी प्रकाशित की थी इन्होंने ही। अठारह सौ सत्तासी में, अठारह सौ सत्तासी में क्या ये खड़ी बोली, खड़ी बोली का पद्य, पद्य यानी कविता में, कविता में ब्रिज के स्थान पर खड़ी बोली आए तो खड़ी बोली का पद्य, इस शीर्षक से क्या एक किताब भी देखने को मिलती है, ये प्रकाशित करवाई। तो साथियों ये हिंदी भाषा का उद्भव और विकास तीसरा पार्ट अपना यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, जिसमें खड़ी बोली जो कौरवी है, पश्चिमी हिंदी की बोली, इससे संबंधित जितने भी फैक्ट थे और यहाँ से कई बार सवाल पूछे गए, जहाँ से सवाल और बन सकते हैं, वो तमाम फैक्ट मैंने आपको करवा दिए। आगे हम देवनागरी लिपि वगैरह, राष्ट्रभाषा, राजभाषा, वो संविधान में <coughs> किसके अनुच्छेद में कहाँ पर है, वो तमाम बातें देखेंगे। और तीन बजे वाली कक्षा और आठ बजे वाली चलती है, बीच बीच में ये जो छोटे छोटे टॉपिक है इनको भी हम बीच बीच में करते रहेंगे। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, पहली बार देख रहे हैं, शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के साथ ताकि और साथी भी जुड़कर लाभ ले सके। मेरा प्रयास आपको बेस्ट देना है। और पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करना, घंटे वाला निशान पर क्लिक करना और ऑल नोटिफिकेशन लिखा हुआ आएगा उस पर क्लिक करना ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिल जाएगा जो Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से है, हिंदी अपना देवनागरी में लिखा हुआ है, तो Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से है, तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।